देखें, इंग्लिश में एक शब्ध है, definitely, d-e-f-i-n-i-d-e-l-y, definitely, तो इस वीडियो में definitely का इंग्लिश और हिंदी में क्या अर्थर मतलब होता है, जानेंगे, example से इसको sentences में यूज करके अच्छी तरह से समझेंगे, देखें, definitely, मतलब किसी बात को सही होने पर बल देने के लिए, जोर देने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, जैसे किसी ने बोला कुछ भी, तो आप बोलेंगे definitely, बिल्कुल, सही, सच, यकीनन, ठीक है तो हिंदी में अर्थ हुआ इसका निश्चित रूप से, बिल्कुल ठीक, यथा अर्थ, सटीक, सटीक रूप से, एकदम सही, यकीनन, और इसके सुनानिम साते हैं इंग्लिश में surely, for sure, unquestionably, absolutely, and it is similar और भी इसके सुनानिम हो सकते हैं, चलिए अब इसको, example से sentences में यूज़ करके अच्छी तरह से समझते हैं, जैसे बोलेंगे, something should definitely be done about this, मतलब इसके बारे में इसके मुतालिक यकीनन, कुछ किया जाना चाहिए, तो definitely का मतलब यकीनन, इसी तरह से दूसरा example होगा, इसी से समझते हैं, definitely I will take care of her, यकीनन मैं उसका ख्याल रखूँगा, उस पर धियान दूँगा, तो definitely का मतलब यकीनन, ठीक हैं तो उमीद आपने definitely शब्ट को English और Hindi में example के साथ मैं अच्छी तरह से समझ लिया है, thanks for watching as you care desk आपने contemplation को आपने कीनन मैंश्पोर में फूसरा फिर के साथन के साथरान प्रोतगार हैं,ungeद दूसराम तरह से सस्मझ, टो शर्यावात। यकीननो, बड़िर बड़नितर हैं, मातलब व मतलब ये चैसके वीकीन हैं, र मीन तरह स्यानड़angle働 तरह से देऊग, ए्स्दिस